नमस्कार अली पोस्ट के टॉक्षो में आप सभी का स्वावत है और मैं हूनियती आप सभी को पता दू यह जो टॉक्षो है इसको संचालित इटू बेकरी कर रही है और आज के जो हमारे गेस्ट है दिपिका राजपूत जो वाइस प्रेजिदेंट एसी एफ के पहले तो मैं इनका स्वावत करती हूं आज के टॉक्षो में थैंक यू थैंक यू सो मच हम जानना चाहेंगी क्योंकि बड़े सारे ऐसे वीवर्ज होंगे जिनको एसी एफ के बारे में नहीं पता तो मैं मैं पहले शुरुवात में आप से जानना चाहूंगे कि एसी एफ है क्या जिए क्रफ्टनेस जो चल रही है लाइफ में जितनी भी आप देख लीजिए जो भी सोसाइटी में बुराया चल रही है उसको eradicate करने के लिए यह संस्ता जो है काम कर रही है इसमें क्या क्या काम होता है, exactly क्या काम किया जाता है? देखे, बिल्याती जी, मैं आपको सबसे पहले एक चीज़ बताओं, कि काम करने से पहले, कोई भी एक्शन लेने से पहले, हमें उस चीज़ का awareness जो है, वो पब्लिक को शोग करना पड़ता है. हम ये जो drugs चल रहा है, जैसे आप corruption चल रही है, ये सब चीज़े चल तो रही है, आम जिन्दगी की life में चल रही है, बट हमारा काम क्या है? कि ये बुराई है, और इसके बारे में हमें उनको aware करना है, कि आप जो कर रहे हैं, अगर आप किसी को bribe कर रहे हैं, या आप से कोई accept कर रहा है, या दे रहा है, या आप से कोई मांग रहा है, या किसी भी, किसी भी तरीकी के acceptance जो है, ये बुराईया जो है, वो समाज में नई होने जही हैं, क्यूंकि एक चीज़ को अगर आप लेते हैं, ये चीज़ें पनपती हैं, तो बहुत सारी life जो हिससे effect होती है, मैं शुरवाति पल की बात कीज़ा, आप ने इसमें शुरवात कब की, और कैसा है, बहुत अच्छा, ये मुझे तो सिरुफ मात्र दो महीने हुए हैं, इस संस्था के साथ जुड़े हुए, पर जब मैं इनकी website पे गई, इनके fp page पे गई, और वहां के हर state के जो मतलब इनसान इसके साथ attach हुए हैं, और उनका जो profile और उनके जो काम करने का तरीका देख करके, मैं वाकी मैं मुझे बहुत अच्छा लगा कि ये इस तरफ पर ये लोग काम कर रहे हैं, तो वही चीज को ध्यान में रखते हुए कि अगर बाकी states में इतना awareness चल रहा है, तो हमारी state क्यों पीछे रहे हमें इसके ओपर काम करना बहुत ज़रूरी है, पर जिस तरह से आपने बताया कि मुझे मातर दो महीने हुए हैं इस organization के साथ जुड़े हुए, और आपने ये भी बताया कि awareness करती है, जैसे drugs को लेकर, तो कितनी दिक्तों का सामना आपको भी करना बढ़ता होगा, आपको लगता है कि आपने भी किसी ना किसी को भी handle out किया ही होगा दो मीने के अंदर, सबसे पहली बात ये है कि कोई आप जाएंगे कहीं पर आपने जहां पर companion करनी होगी, आप बात करेंगे कि drugs के लिए, आपको पता है कि drugs के related उसमें आप एक खलकी सी, वो smoking का ही ले लीजिए, तो वो कहां आप अपने घरों में भी हम लोग सभी देखते हैं, कभी किसी को इस चीज की आदत है, छोटे से लेके आप देखिए ना, कई तो शोक से लेते हैं और कई तो इसके अडिक्ट बन चुके हैं, तो जब हम बाहर जाते हैं इसकी awareness करने के लिए शायद कोई सोच हमें वहाँ पर रोकती भी है, भई क्या कर रहे हैं, तो तुम्हें इससे क्या मिल जाएगा, तो लोगों की, कुछ लोगों की बोलूगी, सभी लोगों की नहीं, क्योंकि कुछ लोगों की सोच वहाँ पे हमें रोकती है अरे तुम्हारे बोलने से क्या हो जाएगा रोज आड तो आती है टीवी पे सियेटर में जाओ वहाँ पे भी तो आड भरी पड़ी होती है तो क्या लोगों ने छोड़ दिया पर वही पर अगर हम अपनी सोच रोक दे तो क्या ये हमारे में इंसानियत है अगर एक मीडिया उस चीज़ का प्रचार कर रहा है तो बिंग अ हुँमन हम लोगों को क्यों ने इस चीज़ का प्रचार करना चाहिए कि ये आपके लिए सही नहीं है हो सकता है 100 की gathering में आपके पास at least वहाँ पे 10 ऐसे जो हो आपकी बात को सुनकर motivate हो आपका लक्ष वो होना चाहिए कि एक भी आपकी बात सुनता है तो आपकी बात उस तक पहुंची है तो माम ये drugs को नशे को दूर करते हैं तो अभी आपने कोई ऐसा केस हैंडल किया ऐसा केस में सबसे पहले जिनको आदत पड़ी थी हाँ उनसे बात करने का मौका मिला देखिए कोई भी आदत जब बहुत किसी के साथ लग जाती है एकदम से छूपती नहीं है पर उसको क्या चाहिए उसको कोई सुनने वाला चाहिए सबसे चीज अगर आप कोई चीज को जीतते हो तो जीतने के लिए सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट होती है विल पाउर कहां से आएगी मोटिवेशन से आएगी तो वो मोटिवेशन कौन देगा हम लोग देंगे तो naturally उन लोगों को हमारा time चाहिए और हमारे पास time होना चाहिए हम उनकी बात को सुन सके उनकी जो problem है उस चीज को कम से कम dilute कर सके किस इस तर पर तो ये कोशिश हमारी उनके साथ में रहती है जहां हमें दिखता है उसको ये बताने की वज़ाए कि तुम क्या करोगे या उसको डांटने की वज़ाए पहले उसकी बात तो सुनो कि वो कोशिश कर पार रहा है उसको छोडने की वो चाहता है तो उसमें वो इच्छा शक्ती जो है वो आपको जगानी पड़ेगी अगजारी नशे को दूर करने के लिए पहले उसको समझाना पड़ेगा उसके लिए सोचना पड़ेगा कि उसको टांट की कुछ फाइदा निया क्योंकि आप जैसे सब जानते हिए इक बच्चे को अगर चीम आप दकर शाचता लिए वह प्यार से भी उसको पर चाहिए तो क्या बता वो जल्दी उसको ग्राब कर ले तो वही बात इन्हों ने नशे की भी कि अपहले जेस्ट को समझना पड़ेगा उसको समझाना पड़ेगा फिर आगे उसको पर काम करना पड़े मैं professionally पर आते हैं थोड़ा कि आप by profession क्या करते हैं Okay, by profession जो मेरी journey शुरू ही, as a teacher शुरू ही I have worked in the army schools, I have worked in various institutions और उसके बाद now I am a well-known educationist और मुझे इस चीज का बहुत proud है कि मैं शिक्षक के साथ साथ ऐसी संस्थाओं के साथ जुड़ी हूँ जो कि हमारे आने वाले ये जो students है उनके भविश्यों को ना सिर्फ academically हम लोग sound करें पर उनको कुछ values भी देखे जाएं मैं inspiration पर आते हैं थोड़ा सा Life में बड़ी सारी ऐसे चीज़े होती हैं जिससे हमें inspire होना भी पढ़ता है और कलियों को inspire करना पढ़ता है तो वो कैसे होता है उसको किस तरीके से किया जाता है आप inspiration की बात करते हैं तो मैं आपको बताओं कि जिंदगी में मुझे जो inspiration जो है वो सिर्फ एक ही time पर नहीं आती हर कदम पर मिलती है और जब भी आपके साथ कोई ऐसी बड़ी चीज जो आपको हेंडल करनी पड़ती है या कह लीजिए कि एक अबस्ट्रेकल को आपने हैंडल करना है वो मेरे लिए एक inspiration का काम करता है क्योंकि वो मुझे मतत एता है मुझे इसको कवर करना है जितना भी बड़ा इशु क्या नहों कुल भी कुछ भी हो पर वो inspiration आपके साथ अंदर से आती है कि I have to overcome this rather than going for any kind of an excuses लाइफ में शाहिद मैंने excuses ही नहीं entertain किये पर वो inspiration अंदर से ऐसी थी कि हर hurdle को में cross करती रही क्या मैम कोई ऐसा incident कोई पल आपका ऐसा हुआ होए जो हम आप भी viewers के साथ शेयर करना है करना जाहूंगी कि मैं I don't want to name them मेरे साथ ऐसे बच्चे भी confront किये जो लाइफ में सबसे इंपोर्टेंट स्टेज पे थे when they were supposed to appear for their board exams 12th का तो आपको बता है कि हमारे बच्चे इतने depressed हो जाते सबसे जादा depression उनको class 12 में रहता है mother father की expectations से जादा relatives की जितने आपके relatives होते हैं उनकी expectations फिर neighbors की expectations की आपके कितने माख साए अच्छा उनके बेटे ने तो वो expectations उनको इतना कर जाती है कि I have seen them कि literally they used to cry मुझसे नहीं हो राद when they totally give up छोड दिया कि मैं नहीं कर पाऊंगी या कर पाऊंगा मुझे चाहे उनको morning में console करना पड़े चाहे शाम को चाहे वो मुझे रात के 12 बजे contact करे किसी time पर की मैं अब क्या हो मैंने उन बच्चों के लिए हमेशा अपनी phone calls open रखे जब उनका मन किया वो मेरे पास मिलने के लिए आई मैंने सरफ एक चीज़ अपनी जिंदिगे में रखी है कि कम से कम मैं सबका तो नहीं जानती पर जो मेरी life के साथ जुड़े हैं या जो मेरे रास्ते में आ रहे हैं जिनके साथ मेरा कोई contact है मैं उन लोगों को कभी भी कोई ऐसी परेशानी ना आने दूँ और उनके depression को overcome करके और वाकई में उनका depression overcome हुआ वो confidence को वापिस लिये और board में बहुत अच्छे marks लिये बहुत बड़ी बात है हर एक व्यक्ति के बस की बात नहीं होती है बट जिसके अंदर ये खूबी होती है हमेशा अपनों का और औरों का भी जो है बला जुरूर करते हैं जिस तरह से माम ने बताया कि काफी बच्चे जैसे डिप्रेश जोते तो उन्होंने मतलब उनको माम ने मैंज किया उनके लिए फोन कॉल्स आउन रोके भी बड़ी बात है और ऐसा करना बहुत अच्छी सी बात है तो मैं मैं अपसे एक चीज और पूछना चाहूंगी कि बड़ी कुछ ही होती है कि जब टीचर को कुछ ही होती कि हमारा बच्चा हमसे पढ़ा हुआ बच्चा स्टूडेंट जो है वो डॉक्टर बना है बड़ी अच्छे लग लग फील्ड में गया है तो उसके साथ आपके साथ भी कोई ऐसा इंसिडेंट रहा होगा कि आपका पड़ा वो बच्चा जो है डॉक्टर बना इंजिनियर बना और फिर वो आपके पास आता है कि हम मैं मैं आपसे पड़ा हूँ और आज मैं यहां अपड़ा लेकर के चलती हूँ जीमसी में बहुत सारे मेरे पुरे एक बैच बैठा है जो मैक्सिमाम स्टूडेंस जो है वो सेलेक्ट हुए थे मबबेश के लिए इतने सारे बच्चे है जो आपके इंजिनरिंग के लिए सलेक्ट हुए जब आते हैं गर्स को यह नहीं कर् अच्छा है इसने मुझे इस चीज का रिगार्ड दिया यह तो मुझे बच्चे रिगार्ड देते हैं पर I have seen कि मेरी लाइफ में कुछ मेरे साथ एड्यूकेशन इंड़स्ट्री में जब टीचर्स जुडए जब वो मैं उनको ट्रेंड कर रही थी तो उन टीचर्स वो में झिमिल टीचर्स जब मेरे पैर्श होते हैं तो जिंदगे में ऐसा लगता है कि वाकी में मैं जिंदगी में कुछ कमाया है तो एजилась के हिसाब से नहीं नेक्स जो आपकि सामने खड़ा इंसान अगर आपकी इजध करता है तो वहाई पर आपको लगता है कि आप सिंदगी मे जा रहे हैं, तो वो आपको सामने दिखाई देता है, वो आपके लिए दो बोल जो है, वो आपके पीठ पीछे आपको सुनने को मेर जाते हैं. मैं युवाओं की बात की जाए तो इस समय जो युवा है वो नशे की योड जा रहे हैं बड़े सारे आसे युवा है आपको जगा जगा पर बच्चे दिखेंगे ड्रग्स ले रहे हैं स्मोक कर रहे हैं तो क्या लगता है किसके पीछे क्या रीजन्स हैं क्यों बच्चे जो इस तरफ जा रहे है वाए नॉट अपनी प्रोट स्पवर्ट इंस फी'll भी है उस तरफ नहीं जा रहे और नशे को जो यह है अडिक्ट कर रहे हैं दो तरीके के बच्चे आपको मिलेंगे एक जो को जो जो बच्चे पेरिंट्स ने पैमपर किये हैं उन्होंने ये देखा कि हमारी जिम्मेदारी बच्चे को सिर्फ पैसा देना है, कितना मुझ से मांगता है उतने डेड़ो शायद उसको जरूरत है, वो बच्चा उसको कैसे इन्वेस्ट कर रहा है उसकी उनको कोई जानकारी नहीं है, तो नैचरली जब आपके पास जरूरत से ज़्यादा कोई वहां पर खींच के लेकर जाएंगे एक बच्चा ऐसा है जो कोशिश करता है बिल्कुल अंडर प्रिविलेज है जिसको कोशिश को मिली नहीं रहा कि मेरे को सहारा नहीं कहीं मिल रहा वो अपने उस चीज को कि वो मेंटली अपने आपको साउंड नहीं समझता और एक वो है जो शोक से करते हैं देखते हैं कि अच्छा यह सोसाइटी है अरे तुम तो ऐसा नहीं करोगे तो तुम्हें इस क्लास में नहीं मानेंगे अरे इस जगह एंटर हो नहीं इस क्लब में एंटर हो नहीं यूशुड एप सम सिग्रेट बगेर देर तो पूज है कोना सिग्रणा अरे हो अरे ही माच शεται दिखेगा इस तुम समाथने आप शर्मकान से यह ठाटनेस को dziश को पूज को करके एंटरम्हें लेश मत्यान को कर चिज़ेए पूऌ इस साइटी बच्चों को अग्स्ट्क आरे है है और कुछ ऐसे बच्चे जिनकी बात जो है वो अपनी बात को दूसरे तक नहीं पहुंचा पारे जो इंट्रोवर्ड है जो दिल में रखते हैं तो एक्जैक्ली हर कोई इस चीज इस दर्ड से चुटकारा जाता है तो यह चीजे हैं यह कुछ सोशल कॉजिस हैं जहां हमारे बच्चे इस चीज को नहीं समझ पा रहे हैं मैम और्गनेज़ेशन की बात की जाये ड्रग्स तो आपने बताई दिया इसको अवेर करती है आपकी और आपने यह बी बताया कि किस तरीके के डीजन रह रहे हैं बच्चों के लिए कि वो नशे की और जा रहे हैं आजखल का युवा पर बात की जाये मैम इस सिरुफ एक ड्रग्स के उपर नहीं है यू माइट हैव सीन की गर्ल चाइड पर सेव गर्ल चाइड वो सबसे बड़ी महा खुरीती है जहां पर दस बच्चियों का जो जो जीना चाहती है वो एक बेटे के पीछे अपनी जिन्दगी नहीं जी पाती है तो गर्ल्स चाइड के ऊपर उनकी जिन्दगी के उपर उनकी एजुकेशन के उपर बच्चियों बड़ी हो जाती हो ए पेरेंट्स सोच थे है कि इनकी शादी करवाना ही अल्टीमेटली इनका फर्ज है जो पैसे वो नहीं करने चाहते हैं उनकी एजुकेशन पे तो फिर एक और दायरह आता है हैं कि दूसरे घर में जाखे के लिए उनकी हत्या की जाती है क्या वह नहीं वह भी एक सबसे बड़ा समाज का केते हैं बहुत बुरा सा effect है जो हमारे society में है है आप देखिए इसको कहीं पर दिख जाता है और कहीं पर दिखता नहीं है और जहां पर दिख जाता है, वहां पर थोड़ी कोशिश करिये, हरकत करिये, पुछ ना कुछ तो मिलेगा रिस्पॉंस, पर जहां पर बताया ही नहीं, जिसको इतना स्मार्टली हैंडल किया गया, वो किस नजरीर में, क्योंकि इंसान तो इंसान है ना, सो मेरी कोशिश यह रहेगी कि बहुत सारे ऐसी चीजे हैं जो समाज में उनको हमें उसको इरेडिकेट करना, इस समाज से निकालना है, वो क्या है, वो सिर्फ यह है कि हम उनको अव्यर करवाएं, गर्ल्स को बोलें कि तुमारे यह राइट्स है, एकुल एजुकेशन का तुम तुमारा राइट है, प्रॉपर तुमारा डाइट लेना तुमारा राइट है, और यू मैट है कि वहीं घरो में ऐसा चीज होती है कि नहीं यह चीज और शुद बेकर दो बोई और गर्ड, वाइस तो आप सोचोगे कि माम यह 2022 की बात कर रहे हैं, कैसा एग्जिस्ट करता ह और बहाँ पर हमारी जो बचिया है उस चीज से सफर करती है, बिल्कुर, मैं मैं अन्त में चाहूंगी कि आप एक मैसेज हमारे वियर्स को दीजिए, क्योंकि आप एक एजुगेशनिस्ट भी है और आप एक और्गनाजेशन के साथ भी जुड़े हैं, तो क्या मैसेज हमार और पुरिती ती हमारे इसकर और उससे देखा था एसी समयाजिक कुरितीयों के बारे में कि ये जो एक्षिस्ट करती थी, कही न कही में बोल देती थी, बच्पन से आर्दत है, बोल देती थी, क्योंकि ऐसा रहा नही जहा नही जाता QYं, कैसे? किसलिए? तो हो सकता है आप उनको यह चीज जरूर सिखाए कि आप एक्वल है आप एक्वल है वोईस तो एक घर का चलाते हैं गर्ल्स दो घर को चलाती है तो वो हमेशा याद रखिए गर्ल्स को सोसाइटी में उतनी ही रिस्पेक्ट दीजिए जितना आप एक मेल के लिए एक्सपेक्ट करते हैं बहुत अच्छा लगा मैम आज आप से बातचीत करके और आप लोगों ने भी सुन लिया मैम का भी कहना है और आज के समाज में भी कहना है क्योंकि सारी तरफ बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ की बात भी की जा लिया तो फीमेल्स को भी उतना ही दाइरे में रखो जितने म कि बहुत है और आज वैसे भी हम एक ऐसे देश में रह रहे हैं जहां पर दोनों को बराबर माना जाता है किसी को कम नहीं माना जाता तो अगर आपको भी आगे बढ़े और ऐसा ही सोचें और बाकियों को भी ऐसे ही मॉटिवेट करें कि बराबर हैं लड़किया लड़कों म यह मॉचकर है